जब season 1 आया था जिसके अंदर हमें एक नई कहानी एक fresh content देखने को मिला था season 2 की hype वहीं से बन गई थी मैं ही नहीं बलकि बहुत सारे जो लोग हैं इसके season 2 का वेट कर रहे थे लेकिन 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 किया उन उमीदों पर यह season 2 खरा उतरता है या नहीं उतरता है क्या-क्या कमया है क्या-क्या अच्छी चीजे हैं आएंगे उन सीजें के उपर but first of all इसके second season की कहानी के हम बात कर लेते हैं कि क्या हमें इसके season 2 में देखने को मिलता है जहां पर सीजन वन की एंडिंग होती है लगबग वहीं से समझों कि सीजन टू की शुरुआत हो रही होती है वसंत जिसको एक वरदान मिलता है कि वो आने वाले समय में फ्यूचर में उसको पहले ही न्यूज मिल जाएगी फ्यूचर की क्या होने वाला है जिसका यूज करके वो काफी ज़्यादा अमीर बन जाता है, सीजन टू में अब ऐसा समझो कि अब उसकी वाट लग गई है, जहां वो अमीर बना था, अब उसकी मतलब लंका लग चुके, अब वो बिल्कुल उल्टा हो चुका है, अब वो बिल्कुल गरीब हो चुका है, जहां पर सीजन टू के अंदर उसको घमंड आ गया था, उसने अपने दोस्तों को, अपने प्यार को दूर कर दिया था, अपने आप से घमंड के चलते, अब सीजन टू के अंदर ऐसे तो रहें नहीं, जो लोग दूर चले कहें हैं, कम से कम उनको ये वापस ले आए, अपना प्यार को वापस ले आए, तो वही कोशिश वो करता हुआ दिक्त है, और सीजन टू के अंदर एक नया दुश्मन, और मतलब वसंद के पीछे हाथ दो कर पड़ गया है, कि जो उसके वरदान से, यह वसंद के पास जो वरदान है, जो उससे नुकसान हुआ है, ताकि उसकी वो भरपाई कर सके, उसी के वरदान का यूज़ करते हुए, और एक नया फीचर वसंद के पास हा जाते है, कि अब वो सर्च भी कर सकते हैं, अब तक तो तो उसको खुद बे-खुद न्यूज मिल रही थी, कि वरदाने वाले टाइम में क्या होने वाला है, अब वो सर्च भी कर सकते हैं, कि एक वर एक्जामबल कार से लेटेट, स्टोक मार्केट से लेटेट, कोई भी न्यूज वो सर्च कर सकता है, और बहुष्य के अंदर जो भी चीज़ें होने वाली है, उस टोपिक्स लेटेट, उसको वो न्यूज मिल जाती है, काफी जादा एक इंटरस्टिंग इशु भी है, मतलब इशु क्या, फीचर होता है, तो ये सब चीज़ें कैसे काम करती हैं, कैसे वसंत अपने आपको इन प्रोब्लम से बचा पाता है, एक जो नया फीचर आया है, वो कितनी उसकी हेल्प करता है, इन तमाम सवालों के जवाब के लिए, तो देखो आपको ये सीजन टू देखना पड़ेगा, देखना है कि नहीं देखना है, फिर खुड़ डिसाइड कर लए ना कि देखें या ना देखें, तो यह हो गई सीजन टू की चर्चा, यानि कहानी की चर्चा, अब बात करते हैं कि इसके अंदर क्या अच्छा है, फिर सीजन टू से बहुत जादा उमीदें लगा रखी थी, क्योंकि यार बहुत एक बढ़िया कहानी थी, सीजन वन के अंदर, तो उस चकर में मैंने इसका फिर्स्ट एपिसोड जो देखा, तो एक बहुत एक हाई लेवल पे इंटरस्ट था, सब की उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, और जो थोड़ी बहुत कॉमेडी रखी गई है, वो ठीक है, जादा कॉमेडी नहीं है, लेकिन जितनी भी है, वो वर्क कर जाती है, तो ये हो गया, इस सीजन टू के बारे में अच्छी अच्छी बात है, तो ये होगी अच्छी अच्छी बात है, अब जो कमिया है, इस सीजन टू के अंदर, उसकी हम बात कर लेते हैं, मुझे लगता है कि सबसे बड़ी कमी जो है, वो दर्शकों की रही है, दर्शकों ने काफी जादा उमीदे लगा ली थी, इसके सीजन टू से, और उन उमीदों पर ये सीजन टू खरा नहीं उतर पाया, क्योंकि इसके अंदर आप कहानी देखने को, जो मिलती है सीजन टू के अंदर, वो यार बढ़िया नहीं है, या फिर वो सही डंग से लिखी नहीं गई है, सही डंग से डेवलोप नहीं कई गई है, बहुत वीक स्क्रिप्ट रही है सीजन टू की, मतलब आप इसके अंदर जो भी करेक्टर देखेंगे, आपको वो खुद गन्फ्यूज नजर आएंगे, वो वेट कर रहे हों, जैसे कि स्क्रिप्ट उनको मिल जाए, कि उनको क्या करना है, तो वो सब चीज़े देखते हो, तो बहुत ज़्यादा डिसपॉइंटिंग होती है, ये सीजन टू देखकर, इतना ज़्यादा वीक स्टोरी, इतनी ज़्यादा खराब स्क्रिप्ट निंग, वो बिल्कुल भी उमीद नहीं के होती, कि हम खुद आख बंद कर लेते हैं, कि ये क्या चल रहा है, इरिटेशन सी महसूस होने लग जाती है, कुछ भी सर्च कर रहा है, मतलब उसके अंदर आपको फीचर मिला हुआ है, बहुत अच्छे तरीके से उस चीज़ को दिखा सकते थे, डेफिनिटली कोशिश की गई है कि, हाँ, कहानी को इंटर्स बनाया जाए, एक नया फीचर लाया गया, लेकिन अवजुद उसके उस महनत करने के, वो उतरी बढ़िया कारी का, मतलब उसके बहुत नहीं हो पाती, वो बोर करने लगाती है, वो चिड़ चिड़ाहट सी होने लग जाती, उस चीज़ को देखकर, इतने बुरे ढंग से उस चीज़ को लिखा गया है, और देखो हैर, इसका फर्स्ट एपिसोड ही मुझे सही लगा, बाकी के समदलो की तीन एपिसोड तक, तो मैंने जैसे तैसे काम से ला लिया, लेकिन बाकी के जो तीन एपिसोड है, मैंने उन एपिसोड उसको ऐसे देखा है, कि बस मुझे इसकी एंडिंग दिखा दो, एंड में क्या होने वाला है, बस उसके अलावा मुझे और कुछ नहीं जाना, वो सारी चीजें मिलकर आपको एक तरीके से सर में दर्द कर देती है, तीन एपिसोड लास्ट के वह ऐसे लगते हैं, कि यार इनको जल्दी जल्दी निकालो, खतम करो, वो आपको बोर करने लग जाते हैं, तो अवरॉल अगर मैं बात करूँ, इस सीरीज के सेकिंड सीजन के बारे में, एक बहुत वीक स्टोरी के साथ, बहुत एक बेकार से डायलोग, और फाइटिंग सीक्वेंस के अगर बात करूँ, तो यार यकीन नियुआ, इतने बेकार फाइटिंग सीक्वेंस मुझे देखने को मिल रहे हैं, क्या उनके बारे में बात करूँ, मतलब दो विलन, मतलब एक विलन और जो वसंत आमने सामने हैं, और वो चीज जो मैंने देखी है वहाँ पर, यकीन नियुआ कि इतना बुरे तरीके से भी कोई डिरेक्शन कर सकता है, बुरे तरीके से राइटिंग कर सकता है, डेफिनिटली वहाँ पर चीजों को लिखना अच्छे से चाहिए था, देखो एर, मुझे खुद बुरा लगा है, इस सीजन टू को देखकर, मुझे इतनी उमीदें थी, और मैं नहीं चालता था कि यह सीजन बिल्कुल भी खराब जाए, मतलब मैंने प्राइटना भी किती कि यह बढ़िया जाए, देखने में अच्छा लगे, क्योंकि भुवन बाम जहां पर यूटूब से निकल कर अपना नाम का आया है, तो उनसे उमीदें मेरी बहुत जादा थी, तो यह सब चीजें देखें तो यार मुझे भी बहुत जादा बुरा लगा है, गाली गलोच हैं बाकि इस सीरीज के अंदर बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, बाकि देखो यार, वन टाइम कंसिडर कर लो, ज़्यादा तर आपके पास स्किप का उप्शन रहेगा, वो स्किप करके आप देखेंगे, तो ऐसे ही चीजों को देखा जा सकता है, तो बस आज के लिए इतना है था इस वीडियो में, थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, जाहिन!